तो दोस्तों अभी फ़िलहाल Vodafone Idea का शेयर दस रुपये नाइन्टी पैसे के आसपास चल रहा है। इस स्टॉक में दोस्तों जब से आपकी खबर आई थी गवर्नमेंट को हिस्सा मिलने वाला है करीब थर्टी सिक्स परसेंट के आसपास कंपनी में, वो मिलेगा जो भी इंटरेस्ट कॉस्ट बनेगी उसको इक्विटी में कन्वर्ट करके। तो जब से हमें Vodafone Idea के शेयर में एक गिरावट देखने को मिली है। स्टॉक जो सोलह रुपये पंद्रह रुपये के आसपास चल रहा था वो बारह रुपये तक आ गया था और ग्यारह रुपये और दस रुपये भी आ गए थे नीचे में। और दोस्तों उस न्यूज़ के बाद ही कोई अच्छा खासा हमें मोमेंटम देखने को नहीं मिल रहा है स्टॉक में और काफ़ी टाइम हो चुका है स्टॉक को, लेकिन अब स्टॉक ग्यारह रुपये के आसपास ही घूम रहा है। तो पहले बात कर लेते हैं इस वीडियो में दोस्तों की क्या क्या लेटेस्ट न्यूज़ आ रखी है Vodafone Idea के, के बारे में पिछले कुछ दिनों में, और फिर एक बार इंपॉर्टेंट लेवल जानेंगे कि Vodafone Idea में क्या होने वाले हैं यहाँ से, और फिर दोस्तों बात करेंगे कि क्या Vodafone Idea को स्टॉक होल्ड करना चाहिए और Vodafone Idea stock कितना Risky हो सकता है यहाँ से। तो दोस्तों अभी जो पहला अपडेट आया है रिसेंटली Vodafone Idea के बारे में वो ये है कि ट्राई के जो दिसंबर सब्सक्राइबर डेटा है वो अभी आ चुका है कल, और उसके हिसाब से जियो ने करीब करीब इस दिसंबर पीरियड में, दिसंबर मंथ में आपके करीब एक करोड़ ट्वेंटी नाइन लाख दोस्तों यूज़र्स घटा दिए, सब्सक्राइबर्स इनके घट गए हैं। और Vodafone Idea की बात करें कितने घट गए हैं तो इनके घट गए हैं करीब सोलह लाख सब्सक्राइबर्स। एयरटेल की बात करें तो एयरटेल के करीब करीब दोस्तों four lakh seventy five thousand के आसपास इन्होंने गेन किए हैं। अब बात करें कि जियो के दोस्तों इतने ज़्यादा यूज़र्स कैसे कट गए, तो दोस्तों अभी आपका नवंबर पीरियड में टैरिफ हाइक हुआ था और उस टैरिफ हाइक के चल के चलते जो भी लोग दूसरी सिम रखते हैं वो कहीं ना कहीं ऐसा देखने को मिल रहा है कि जो दूसरी सिम होती है जो उसमें लोग रिचार्ज करवाते थे वो कहीं ना कहीं बंद होते हुए दिख रही है। और जियो की दोस्तों काफ़ी लोग सेकेंडरी सिम लेके चलते थे, तो जब से टैरिफ हाइक होना चालू हुआ है, अभी टैरिफ हाइक हुआ था नवंबर के पीरियड में, तो हो सकता है उसके बाद से जो जियो की सेकेंडरी सिम लोग लेके चलते थे उसको बंद करना चालू हो चुका हो, जिसकी वजह से हमें सब्सक्राइबर्स इनके घटते हुए दिखे हैं। लेकिन दोस्तों जो इसमें नेगेटिव न्यूज़ है वो ये है कि Vodafone Idea के भी यूज़र्स अच्छे खासे घटे हैं। अगर इनके तीन चार लाख घटते तो वो कहीं ना कहीं एक वो पॉजिटिव न्यूज़ रहती कि चलो भाई जियो के भी इतने घटे हैं और Vodafone Idea के भी कहीं ना कहीं हो सकता है कि सेकेंडरी सिम की वजह से इतने बहुत घटे हो, लेकिन इनके भी अच्छे खासे घटे और वो नंबर करीब करीब सोलह लाख है। लेकिन जो मैनेजमेंट का मानना वो यही है कि जो भी अभी टैरिफ हाइक हुए थे उसकी वजह से जो कंसोलिडेशन हो रहा है, जो लोग दो दो सिम लेके चलते थे उसकी वजह से ही हमें जो ये सब्सक्राइबर्स घटते हुए दिख रहे हैं वो उसी की वजह से ही है। लेकिन दोस्तों 25 करोड़ एक मार्क था जहां लग रहा था कि Vodafone Idea के यूज़र्स कहीं ना कहीं अब रुकेंगे, क्योंकि 25 करोड़ से अगर ज़्यादा नीचे जाता है अमाउंट तो कहीं ना कहीं वो एक Risky चीज़ बन जाएगी, क्योंकि Vodafone Idea company जो इतने लॉस में है, अभी भी जो उसका सबसे बड़ा असेट है इतने लॉस के बजाय वो ये है कि कंपनी के पास इतने अच्छे खासे यूज़र्स हैं। लेकिन अगर ये यूज़र्स हमेशा घटते रहते हैं तो ये कहीं ना कहीं एसेट जो है इनका वो कहीं ना कहीं गायब होते हुए दिखेगा और ये चीज़ Risky बनते चली आएगी।
दोस्तों जो अगली न्यूज़ आई थी Vodafone Idea के लिए रिसेंटली वो है कि Vodafone Idea ने एसबीआई कैपिटल को अपॉइंट किया है ताकि जो उनका लोन है बैंकों से उन्होंने जो लोन ले रखा है करीब करीब तेईस हज़ार करोड़ रुपए का, उसको रिकास्ट करा चाहे करा जा सके, रिस्ट्रक्चरिंग करी जा सके, क्योंकि कहीं ना कहीं जो ये लोन है इनके लिए थोड़ा प्रेशर वाली चीज़ बनती जा रही है। जो इनका फोकस रहेगा इस रिकास्ट में, इस रिस्ट्रक्चरिंग में, वो ये है कि जो भी लोन है, एक तो दोस्तों उसका ten year ten year period जो होता है उसे बढ़ाया जाए, यानी अगर चार साल में इनको ये लोन पेमेंट करनी है तो उसे दस बीस साल खींच दिया जाए दोस्तों, और जो इंटरेस्ट रेट है भी उसको नीचे लाया जा सके ताकि कंपनी के ऊपर बोझ कम हो सके। और तीसरी चीज़ दोस्तों जो कंपनी चाह रही है वो ये है कि थोड़ा सा और लोन रेज किया जा सके ताकि कंपनी को मदद मिले, थोड़ी बहुत फंडिंग आ सके, ताकि कंपनी कहीं अपने जो इनके सब्सक्राइबर्स घट रहे हैं, जो इनका नेटवर्क है उस पर खर्च कर सके। अब दोस्तों बात करें दो खबर की जो कि अभी तक मिसिंग है और उम्मीद थी कि वो खबर अभी तक आ जानी चाहिए थी। जो पहली खबर थी वो ये थी कि कंपनी जो कन्वर्ट करने वाली थी, जो भी इंटरेस्ट कॉस्ट आने वाली थी उसको इक्विटी में कन्वर्ट करने वाली थी दोस्तों, उसके लिए उन्होंने लेटर लिख दिया था डॉट को, लेकिन वहाँ से अभी तक कंफर्मेशन नहीं आया है कि क्या जितना ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं Vodafone Idea की इनको सोलह हज़ार करोड़ रुपए की बनती है इनकी net present value of interest, और उसी के हिसाब से इनको शेयर्स देने पड़ेंगे। तो क्या इनकी कैलकुलेशन सही है या गलत है? क्योंकि ट्राई दोस्तों जब टाटा टैली ने भेजा था उनका कंफर्मेशन के लिए, तो टाटा टैली का रिस्पॉन्स आया था कि आप बहुत ज़्यादा निकाल रहे अमाउंट और इतनी ज़्यादा अमाउंट नहीं है, बहुत कम अमाउंट बनती है आपकी net present value of interest की, तो इस वजह से उन्होंने कैंसिल कर दिया था प्लान। लेकिन अभी तक Vodafone Idea के केस में इतना ये अपडेट नहीं आया कि क्या इनकी भी अमाउंट कम बनती है या नहीं। और दोस्तों जो दूसरा अपडेट है जो कि अभी तक कुछ नहीं आया कि काफ़ी टाइम से खबर चल रही थी प्रमोटर्स थोड़ा बहुत पैसा डालेंगे कोई भी एक्सटर्नल Fundraising से पहले, ताकि जो कंपनी में कॉन्फिडेंस है इन्वेस्टर्स का वो इंक्रीज़ किया जा सके। लेकिन अभी तक कोई भी अभी तक फंडिंग नहीं आई है प्रमोटर्स के थ्रू। ऐसी एक्सपेक्टेशन थी कि एक दो हज़ार करोड़ रुपए ही आ सकते हैं, हो सकता है उससे ज़्यादा भी आए, लेकिन एक दो हज़ार करोड़ रुपए एक्सपेक्टेशन थी कि प्रमोटर्स की तरफ से हमें बहुत जल्द आते हुए दिखेंगे। जो रिलीफ पैकेज आया था दोस्तों आपका सितंबर अक्टूबर के पीरियड में, उसके बाद से, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ अपडेट नहीं आया है। तो ये एक अपडेट मिसिंग है Vodafone Idea के लिए अभी। दोस्तों अब बात कर लेते हैं ओवरऑल पिक्चर अभी Vodafone Idea की कैसी है। तो दोस्तों ये एक नेगेटिव न्यूज़ है कि कंपनी के जो यूज़र्स हैं वो घटते जा रहे हैं। कंपनी के four G four G users में हमें कहीं ना कहीं एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है, लेकिन जो ओवरऑल बेस है सब्सक्राइबर्स का वो कहीं ना कहीं घटता जा रहा है। जो शुरुआत में Vodafone Idea जब मर्ज हुई थी, जब करीब इनके 40 करोड़ से ज़्यादा यूज़र्स थे, लेकिन वहाँ से लगातार इनके यूज़र्स घटते जा रहे हैं और 25 करोड़ का जो मार्क था कि जहां लग रहा था कि 25 करोड़ पे आके तो इनके यूज़र्स कहीं ना कहीं घटने रुक जाएंगे, लेकिन वो ऐसा नहीं हो रहा है। 25 करोड़ से भी नीचे दोस्तों उसी स्पीड में इनके यूज़र्स घटते जा रहे हैं, जो कि एक कहीं ना कहीं नेगेटिव न्यूज़ है। ये इंडिकेट करती है कि कहीं ना कहीं Vodafone Idea को दोस्तों अच्छे खासे पैसे की फंड की ज़रूरत है ताकि वो अपने नेटवर्क पे खर्च कर सके और यूज़र्स को रोक सके। दोस्तों 5G भी आने वाला है और 5G में दोस्तों हज़ारों करोड़ रुपए लगने वाले हैं। तो Vodafone Idea को एक तो अपने 4G infrastructure में पैसा खर्च करने की ज़रूरत है और 5G के लिए भी इनको पैसा चाहिए और पैसा इनके पास नहीं आता जा आ रहा है कहीं से भी। तो ये एक कहीं ना कहीं कंसर्निंग चीज़ है सभी इन्वेस्टर्स के लिए कि Vodafone Idea कैसे सर्वाइव कर पाएगी कि अगर 4G के लिए भी इनके पास पैसा नहीं आ रहा है और 5G के लिए भी इनके पास पैसा नहीं आ रहा है। दोस्तों इतनी हालत अच्छी नहीं है, तो यही कहीं ना कहीं मैनेजमेंट का टास्क होने वाला है आने वाले दोस्तों अगले एक दो साल में कि ये 4G के लिए भी पैसे निकाल सके कि 4G में हमें इन्वेस्ट कर सके ताकि, और आपका जो 5G है उसमें भी एक अच्छा अच्छी तरह पार्टिसिपेशन कर सके, क्योंकि जैसे इन्होंने गवर्नमेंट की तरफ से स्पेक्ट्रम प्राइसिंग आई थी कि जो 5G की होने वाली है उसके हिसाब से बहुत मोटी अमाउंट चाहिए 5G में पार्टिसिपेशन करने के लिए, जो कि Vodafone Idea के लिए मुश्किल हो सकता है, क्योंकि Vodafone Idea की हालत इतनी अच्छी नहीं है। बैलेंस शीट इनकी दोस्तों बहुत ख़राब होती जा रही है क्योंकि हर क्वार्टर में इनको लॉस होता जा रहा है। तो ये कहीं ना कहीं एक रिस्क रहेगा Vodafone Idea में और ये मैनेजमेंट के लिए एक टास्क होने वाला है। अब दोस्तों बात करिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाले हैं Vodafone Idea के लिए। तो दोस्तों जैसा हमने पिछली वीडियोस में काफ़ी बार डिस्कस किया है, जो यहाँ से दोस्तों दस रुपये की लेवल है वो एक कहीं ना कहीं support लेवल है। हो सकता है कभी स्टॉक में सेलिंग प्रेशर आए तो दस रुपये के थोड़ा बहुत नीचे चला जाए, साढ़े नौ रुपये तक चला जाए, लेकिन दस रुपये के आसपास कहीं ना कहीं एक ये बहुत ही बड़ा support लेवल है अभी भी स्टॉक के लिए। और यहाँ से जो बारह रुपये का स्तर है वो एक कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस लेवल रहेगा कि यहाँ तक अगर स्टॉक आता है तो सेलिंग प्रेशर देख सकता है और इसके ऊपर जाना स्टॉक के लिए आसान नहीं होने वाला है। अगर किसी वजह से स्टॉक बारह रुपये के ऊपर निकल जाता है आने वाले समय में तो वो एक कहीं ना कहीं पॉजिटिव चीज़ बनेगी स्टॉक के लिए। अब दोस्तों बात करें क्या आपको Vodafone Idea के शेयर होल्ड करने चाहिए, तो दोस्तों मैंने आपके सामने सारी पिक्चर रख दी है। ऐसा नहीं है Vodafone Idea दोस्तों जी नहीं सकती, सर्वाइव नहीं कर पाएगी, लेकिन Vodafone Idea की जो सच्चाई है ये है कि इनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। इनकी बैलेंस शीट में तो ज़्यादा कुछ स्ट्रेंथ बची नहीं है, लॉसेज इनको भयंकर होते जा रहे हैं और Fundraising कहीं ना कहीं इनके पास नहीं आ रही है और यूज़र्स भी घटते जा रहे हैं। तो इन सब चीज़ों की वजह से ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा Risky स्टॉक है। लेकिन जो दोस्तों जो अभी भी बड़ी चीज़ है वो ये है कि कंपनी के पास अभी भी 25 करोड़ सब्सक्राइबर्स हैं, जो कि इनका अभी भी सबसे बड़ा एसेट है।
सब्सक्राइब।
अगर कंपनी के दोस्तों यूज़र्स ज़्यादा नहीं होते तो बहुत ही मुश्किल होता Vodafone Idea के लिए जीना, आगे सर्वाइव करना। लेकिन अभी भी क्योंकि 25 करोड़ इनके पास यूज़र्स है, जो कि एक बहुत ही बड़ा इनको शेयर देता है टेलीकॉम सेक्टर में, तो ये कहीं ना कहीं दोस्तों होप रखता है कि हाँ Vodafone Idea के पास कुछ तो है जिसकी वजह से एक होप रहती है कि आगे भी ये जी सकते हैं, आगे भी सर्वाइव कर पाएंगे।
एक जो दूसरी होप देती रहती थी चीज़ Vodafone Idea के इन्वेस्टर्स को वो ये था कि Vodafone Idea में दोस्तों जो प्रमोटर्स होल्डिंग थी वो करीब 72-73% थी। इतना कुछ होने के बावजूद Vodafone Idea में प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग नहीं घटा रहे थे, तो ये कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स को कॉन्फिडेंस देती थी। लेकिन क्योंकि प्रमोटर्स ने दोस्तों मैनेजमेंट ने Vodafone Idea के जो गवर्नमेंट को इतना बड़ा वन थर्ड स्टेक आसानी से देने के लिए मंजूर हो गए थे, तो ये कहीं ना कहीं एक इन्वेस्टर्स को धक्का लगा था कि भाई इतना आप कहाँ, जहाँ एक प्रमोटर 72% स्टेक अपना होल्ड करके चल रहे थे, जहाँ जब Vodafone Idea दोस्तों बंद होने की हालत में आ गई थी, ढाई रुपये का भाव आ गया था नीचे में। लेकिन अब कहीं ना कहीं जब रिलीफ पैकेज आ गया उसके बाद भी प्रमोटर्स अपना इतना, क्योंकि जो इनको नए शेयर्स इशू किए जाएंगे गवर्नमेंट को, अभी दोस्तों उसकी उस पर कंफर्मेशन नहीं आया, लेकिन अगर शेयर्स इशू होते हैं तो प्रमोटर्स की जो स्टेक है वो बहुत बड़ा डाइल्यूशन होगा। नए शेयर्स इशू किए जाएंगे गवर्नमेंट को, लेकिन उनकी वजह से सभी शेयर होल्डर्स के लिए जो डाइल्यूशन होगा उसकी वजह से प्रमोटर्स की होल्डिंग भी 45% के आसपास आ जाएगी, 50% से नीचे आ जाएगी। तो कहीं ना कहीं एक ये नेगेटिव चीज़ बन गई थी कि प्रमोटर्स अपना इतना बड़ा शेयर्स जो है, शेयर नहीं जो इतनी बड़ी होल्डिंग थी उनकी, आसानी से अपनी होल्डिंग को घटने दे रहे हैं अपनी कंपनी में। इसी रीज़न की वजह से हमें जो स्टॉक अच्छा खासा पंद्रह सोलह रुपये के आसपास चल रहा था दोस्तों, हमें वहाँ से गिरावट देखने को मिली और स्टॉक अभी ग्यारह रुपये के आसपास चल रहा है। तो क्या आपको होल्ड करना चाहिए या नहीं दोस्तों? स्टॉक Risky है, यहाँ से बहुत अच्छा खासा रिस्क है, लेकिन चांस यहाँ पे अभी भी है कि Vodafone Idea सर्वाइव कर सकता है, क्योंकि Vodafone Idea के पास अच्छा खासा यूज़र बेस है और 25 करोड़ यूज़र बेस कोई छोटा मोटा नहीं होता। लेकिन दोस्तों जो आपको बात याद रखनी है कि क्योंकि स्टॉक में अच्छा खासा रिस्क है, तो अगर आप स्टॉक में फ्रेश एंट्री लेते हैं या इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हैं, तो अगर पॉसिबल रहता है तो एक बड़ा एलोकेशन ना करें Vodafone Idea के शेयर में, एक थोड़ा बहुत छोटा मोटा एलोकेशन जरूर रख सकते हैं आप Vodafone Idea में, क्योंकि Vodafone Idea में चांस है अभी भी सर्वाइव करने का। और अगर किसी वजह से Vodafone Idea सर्वाइव कर जाती है दोस्तों, यहाँ से इनकी जो फाइनेंशियल हालत है वो सुधरती चली आती है। अभी तो फ़िलहाल दोस्तों जो फाइनेंशियल हालत है इनकी और बिगड़ रही है, लेकिन अगर आने वाले फ्यूचर में सुधरती है तो दोस्तों Vodafone Idea में एक अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। तो इस चलते आप एक छोटा मोटा एलोकेशन ज़रूर कर सकते हैं Vodafone Idea में दोस्तों। लेकिन अगर आप एक बड़ा एलोकेशन करते हैं Vodafone Idea में, जो आपका पोर्टफोलियो है, जैसे अगर आपका पोर्टफोलियो एक लाख रुपए का है और आप स्टॉक में चालीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर देते हैं, तो वो कहीं ना कहीं एक Risky चीज़ होती है कि अगर किसी वजह से Vodafone Idea नहीं चल पाती है, Vodafone Idea डूब जाती है, तो आपका पोर्टफोलियो दोस्तों, जो आपका पोर्टफोलियो है, करीब करीब आपका एक तिहाई पोर्टफोलियो डूब जाएगा। तो इस बात को ध्यान में रखते ही Vodafone Idea में कोई भी इन्वेस्टमेंट करे, कोई भी एलोकेशन करे। और फिलहाल दोस्तों कोई और अपडेट नहीं है Vodafone Idea में। अगर कोई और अपडेट आता है तो उसके बारे में अगली वीडियो में जरूर डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहे। धन्यवाद।